अस्सलाम वालेकुम आप सबको। आज मैं बना रही हूँ kadai paneer की आसान सी रेसिपी, वो भी कम मसालों के साथ। ये खाने में बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी लगती है, तो आप एक बार ज़रूर घर पे ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी। तो चलिए kadai paneer बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है पनीर आधा किलो, इसे क्यूब में काट के रख लिया। अब इसे हम मैरिनेशन कर लेंगे। तो मैरिनेशन करने के लिए यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है। अब सारे पनीर को इसमें ऐड कर लेंगे। पनीर हमने सारा बाउल में डाल लिया। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ही इसमें हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे नमक और टू पिंच के करीब इसमें हम हल्दी ऐड कर देंगे। इस टाइम पे फ्रेंड्स एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालना तो वो मैं भूल गई हूँ, तो आप ऐड कर लेना। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हल्के हाथों के साथ। पनीर बहुत सॉफ्ट होता है तो टूट जाएगा, इसे हल्के हाथों के साथ मिक्स करना। पनीर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए प्लेट से ढक के फ्रिज में रख देंगे। तो इंग्रेडिएंट्स में यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन प्याज लिए हैं, दो प्याज को मैंने स्लाइसेस में काट लिया है और एक प्याज को मैंने क्यूब में काट लिया। एक शिमला मिर्च ली है, उसे भी क्यूब में काट लिया। यहाँ पे मैंने दस काजू लिए हैं, इसको हम दूध के साथ मिक्सी में पीस लेंगे। और यहाँ पे हमने चार टमाटर ले लिए हैं जिसे प्यूरी बना लिया। यहाँ पे साबुत गरम मसालों में हमने लिया आधा चम्मच जीरा, आठ काली मिर्चें, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची ली है और एक छोटी इलायची। थोड़ा सा हमने यहाँ पर फूड कलर लिया है। और यहाँ पे हमने ले लिए अमूल की फ्रेश क्रीम।
kadai paneer बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने ले ली एक कढ़ाई और इसमें दो चम्मच ऑयल डाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच ऑयल डाल लिया है। अब तेल को गर्म कर लेंगे अच्छे से। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम डाल लेंगे साबुत खड़े मसाले। मसालों को ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, हल्का ब्राउन करेंगे, नहीं तो मसाले हमारे जल सकते हैं। अब यहाँ हमारे मसाले ब्राउन हो गए अच्छे से, तो इसमें हम डाल देंगे प्याज। प्याज को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब जब तक हमारी प्याज यहाँ ब्राउन हो रही है, हमने पनीर रखा था वो निकाल लेते हैं फ्रिज में से। तो यहाँ पे हमने पनीर निकाल लिया। अब इसे हम हल्का फ्राई कर लेंगे। तो एक कढ़ाई ले लेते हैं। यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें आधा चम्मच ऑयल डाल लेंगे। तो यहाँ आधा चम्मच ऑयल डाल लिया। अब इन पनीर को इसमें डाल लेते हैं। पनीर को हल्का फ्राई कर लेंगे। पनीर को डाल के अच्छे से कढ़ाई में फैला लेते हैं।
तो ये हमने कढ़ाई में अच्छे से फैला लिया। अब इसे एक साइड से ब्राउन होने देंगे। जब तक हमारा यहाँ पनीर ब्राउन हो रहा है, हम प्याज को भी देख लेते हैं दूसरी साइड। तो यहाँ प्याज हमारी हल्की ब्राउन होना शुरू हो गई है। जब तक हमारी प्याज ब्राउन हो रही है, हम पनीर को भी देख लेते हैं। तो यहाँ भी पनीर भी हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसे दूसरी साइड पलट लेते हैं। तो पनीर को हमने दूसरी साइड पलट लिया। पनीर हमारा अच्छे से दूसरी साइड से भी ब्राउन हो गया। अब गैस बंद कर देंगे और यहाँ यहाँ पर हमारी प्याज भी ब्राउन हो गई अच्छे से। तो इसमें टमाटर प्यूरी डाल देंगे। जो चार टमाटर हमने लिए थे उसकी प्यूरी बना ली थी। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे नमक और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। हमने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है इसे। तो अब इसे हम 10 मिनट के लिए ढक्कन ढक कर रख देंगे मसाले को पकने के लिए। तो यहाँ 10 मिनट हो गए हैं हमारे मसाले को पकते पकते ढक्कन खोल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। तो अब इसमें हम डाल लेंगे शिमला मिर्च और प्याज जो हमने क्यूब्स में काट के रखी थी, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल लेंगे आधा गिलास पानी। ये मैंने आधा गिलास पानी लिया, इसमें डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और 10 मिनट के लिए हम इसे ढक्कन ढक के रख देंगे प्याज और शिमला मिर्च के गलने तक। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लिया, अब ढक्कन ढक के रख देंगे 10 मिनट के लिए। तो यहाँ हमारे 10 मिनट हो गए हैं, तो ढक्कन खोल के देख लेते हैं। तो मसाला हमारा अच्छे से हो गया है और प्याज और शिमला मिर्च भी अच्छे से गल गई है। अब इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे काजू का पेस्ट। तो ये हमने काजू का पेस्ट लिया था, अब इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करते हुए इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही भून लेंगे काजू के पेस्ट को मसालों के साथ। चम्मच चलाते हुए भूने। तो ये मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे टू पिंच फ़ूड कलर, आप चाहे तो डालना, आपकी मर्ज़ी है। और यहाँ डाल देंगे अब हम पनीर जो हमने फ्राई कर लिया था अच्छे से। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
पनीर हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे पनीर क्रीम। थोड़ी ही क्रीम डालनी है, ज़्यादा नहीं। और क्रीम के साथ अच्छे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा दूध ग्रेवी के लिए। मैंने इधर बहुत थोड़ा सा दूध लिया है, मुझे ज़्यादा ग्रेवी पसंद नहीं है kadai paneer में। अगर आपको पसंद है तो आप और ज़्यादा दूध ले सकते हैं ग्रेवी के लिए, और चाहे तो पानी भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे दूध लिया है तो दूध ऐड कर दिया। अब इसे मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही पका लेंगे। तो हमारे दो मिनट हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे ऊपर से धनिया और अब इसे डिश आउट कर लेंगे हम।
गर्मा गर्म kadai paneer बनकर रेडी है। देखिए फ्रेंड्स, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी उतना ही अच्छा है। तो आप एक बार ज़रूर घर पे ट्राई करना और अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरे चैनल पे नए आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।